स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं आप। तीन तारीखें इतिहास में याद रखी जाएंगी, क्योंकि अगर यहाँ ये युद्ध नहीं रुकता है तो ये तीसरे विश्व युद्ध में बदल सकता है और ये तारीखें बहुत खास हो जाएंगी। 19 नवंबर, 31 दिसंबर और 9 जनवरी। जहां एक तरफ यमन में ताबड़तोड़ एयर स्ट्राइक हो रही है, लगातार कथित तौर पर दूसरे दिन भी एयर स्ट्राइक हुई है, तो वहीं इन सब के बीच में, हमले के बीच में एंथनी ब्लिंकन भारत को फोन करते हैं, तो वहीं सऊदी के नेवी चीफ भी भारत पहुंचे हुए हैं। CIS news network के इस एपिसोड में हमेशा की तरह जानने को बहुत कुछ मिलेगा। जियोपॉलिटिक्स में बहुत सारी चीजें चल रही है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। तो स्क्रीन पर एक मैप देखिए, ये मैप बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये वो मैप है जहां तीन तारीखें हैं और ये तीनों तारीखें बेहद महत्वपूर्ण हैं। इन तीनों तारीखों में ऐसी चीजें हुई जो बुनियाद रख सकती है तीसरे विश्व युद्ध का। होता क्या है, 19 नवंबर से कहानी शुरू होती है और 19 नवंबर गैलेक्सी लीडर को हूती विद्रोहियों द्वारा अपहरित कर लिया जाता है। 19 नवंबर के बाद से चिक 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 शुरू होती है। अमेरिका वार्निंग देता है, अमेरिका कुछ देशों के ग्रुप बना लेता है, लेकिन उस ग्रुप को माना जाता है कि ये सफल नहीं होगा और लगातार हूती विद्रोहियों के आतंक यहाँ बढ़ते चले जाते हैं। और जो यहाँ पर कार्गो शिप होती है, कार्गो शिप पर लगातार एक्शन भी शुरू हो जाता है। हूती विद्रोहियों से परेशान होकर पहला एक्शन होता है 31 दिसंबर 2023 को, जब अमेरिकी नेवी के हेलीकॉप्टर छोटे-छोटे बोट को हूती विद्रोहियों को मारकर डुबो देते हैं। और डुबोने के बाद क्या होता है, ईरान भी अपने युद्धपोत यहाँ पर उतार लेता है। और जो ताबड़तोड़ एक्शन था ये 9 जनवरी को तय हुआ। यूएस यूके के वॉरशिप यहाँ घुस गए, ड्रोन, मिसाइल और भी कई सारी चीजों से हमले शुरू हो गए। कहा जा रहा है कि यहाँ कई सारे वेसल्स इस वक्त देखे जा रहे हैं, यानी कि छोटे बड़े युद्धपोत देखे जा रहे हैं अमेरिका के और यूके के। पिछले दो दिनों से कथित तौर पर लगातार यहाँ पर बारिश हो रही है मिसाइलों की। एक आप देख सकते हैं जो ये ब्लू वाले एरिया है, इन सब जगहों पर अमेरिका के द्वारा बमबारी हुई, तो वहीं जो ये लाल हैं इन पर यूके के द्वारा। सदाह का कहलान कैंप, सना का Al Dahmani airbase, Taiz airport military camp. America और यूके दोनों का यही कहना है कि हम खास तौर पर जो निशाना बना रहे हैं वो निशाना हम बना रहे हैं हूती विद्रोहियों के कैंप को, जहां रडार रखे हैं, जहां हथियार रखे हुए हैं, क्योंकि ये हमारी आत्मरक्षा के लिए जरूरी है। स्क्रीन पर एक मैप देख सकते हैं, लाल सागर में मचे हुए आतंक के बाद बहुत सारे जहाजों को अपना रूट बदलना पड़ा है, तो इस वजह से यूके के प्रधानमंत्री क्या कहते हैं, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। यूके के प्रधानमंत्री कहते हैं कि देखो, हमें सेल्फ रिस्पेक्ट करना था, सेल्फ डिफेंस किया है हमने, हमने कोई हमला नहीं किया है। और हूती विद्रोही क्या कह रहे हैं, हूती विद्रोही कर रहे हैं कि अमेरिका और ब्रिटेन ने जो किया है ना, इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। अब इस मौके पर कई सारे देश भी उतर आए हैं। रूस ने तुरंत से यूएनएससी में एक मीटिंग बुला ली है अमेरिका और यूके के इस स्ट्राइक के बाद कि यूएनएससी बैठो, बात करो, ऐसा नहीं होना चाहिए, जो कर रहे हैं अमेरिका और यूके ये सही नहीं है। अब बाइडेन का ये कहना है कि अगर लाल सागर में आतंक नहीं रुकता है तो हम ये बार बार करेंगे, क्योंकि हमें चाहिए सुरक्षा अपने कार्गो शिप की। अब यमन पे ये ताबड़तोड़ हमला होने के बाद कई सारे देश यूएनएससी में भी दौड़ रहे हैं, पर इस बीच में ना कुछ चीजें हुई हैं। आपको बता दें, ये हमला साधारण तरीके से नहीं किया गया है। जो हथियार इस्तेमाल किए गए हैं उनमें टॉमहॉक मिसाइलें हैं, युद्धपोत हैं, सबमरीन्स हैं, guided missile submarine USS Florida इस जगह पे मौजूद है, तो US navy guided missile destroyer भी मौजूद है। तो आपको बता दें, टाइफून फाइटर जेट यूके से पहुंचे हुए हैं। ये सारे यहाँ पर इस स्ट्राइक में शामिल बताए जा रहे हैं। पर हाँ, माहौल एक अफरा तफरी वाला जरूर बन गया है जैसे ही यमन पर हमला शुरू हो गया है। इस बीच न कुछ चीजें ऐसी हुई है जो चीजें थोड़ी चौंकाने वाली है। अमेरिका की संसद, उसका ये कहना है कि तुमने आर्टिकल वन का उल्लंघन कर दिया। अमेरिका की संसद ये कह रही है कि आपने हमसे परमिशन नहीं लिया, आपने आर्टिकल एक का उल्लंघन किया है। अब आर्टिकल एक का क्या मतलब है? अमेरिकी संसद में परमिशन लेना पड़ता है किसी युद्ध को शुरू करने से पहले। यूके और यूएस ने एक्शन तो ले लिया, लेकिन अमेरिकी संसद में ये बवाल उठ रहा है कि हमारे ही संविधान का उल्लंघन किया गया है। आपने सिर्फ हमें बताया कि यमन में और लाल सागर में ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि आप हमला करने जा रहे हो। वैसे आपको बता दें, आगे जो भी हो, फिलहाल क्या हो रहा है, हमले के बीच में अमेरिकी विदेश मंत्री ब्लिंकन का फोन आता है और दोनों के बीच में सारी चीजों की जानकारी लेन देन होती है, क्या चल रहा है रूस Ukraine में, क्या चल रहा है गाजा में, क्या चल रहा है लाल सागर में, क्या चल रहा है। पर एक चीज बड़ी चौंकाने वाली है, और चौंकाने वाली क्या है, ठीक इसी समय यहाँ पर भारत में सऊदी के रॉयल नेवी के चीफ पहुंचे हुए हैं और ये चीज ना थोड़ी सी चौंकाने वाली लग रही है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं तस्वीरों को, ये भारत पहुंचे हुए हैं। भारत में यहाँ पर उनका जोरदार स्वागत भी हो रहा है। भारत के करीब करीब हर बड़े अधिकारी से जो नेवी के हैं उनसे ये मिल रहे हैं। आपको बता दें, भारत और सऊदी अरब के बीच में कई तरह के कॉन्ट्रैक्ट साइन हो रहे हैं। रॉयल सऊदी नौसेना बलों के chief of staff lieutenant general Fahad bin Abdullah Al Ghafili ये गुरुवार को राष्ट्रीय राजधानी में साउथ ब्लॉक लॉन में पहुंचे, जहां इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। नौसेना स्टाफ के प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार के साथ इनकी बैठक भी हुई और सऊदी अरब के नेवी चीफ उस वक्त दिल्ली में है जब यमन में अमेरिकी के हमले के बाद सऊदी अरब ने एक बयान जारी किया और बयान जारी करके इन्होंने कहा कि सऊदी अरब लाल सागर में व्यापारिक जहाजों पर होने वाले हमलों और यमन में अमेरिका के हमलों को लेकर काफी चिंतित है। सऊदी अरब ने कहा है कि वो स्थिति पर बारीक नजर बनाकर रखे हुए है। अब आपके मन में कई तरह के ख्याल आ जाएंगे, तो आपको बता दूं, अरब देशों के दो देश यूएई और सऊदी अरब, इन्होंने आठ साल तक हुती विद्रोहियों से लड़ाई लड़ी है। सऊदी अरब को काफी नुकसान भी पहुंचा है और सऊदी अरब इस वक्त क्या चाह रहे हैं, ये ये दुनिया में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, व्यापार नए भविष्य को तलाशना चाह रहे हैं। कारण समझिए, ये भी जानते हैं कि तेल का खेल अब ज्यादा दिन नहीं चलने वाला है। अगर हमने व्यापार को नई दिशा नहीं दी तो एक समय आ जाएगा जो हमारी स्थिति बहुत खराब हो जाएगी, जो शान शौकत है वो खत्म हो जाएगा। ऐसे में दोनों के दोनों देश किसी भी तरह के युद्ध में नहीं फंसना चाहते हैं। युद्ध हमेशा पीछे ले जाता है, आगे नहीं ले जाता है। तो ऐसे में भारत के साथ बैठक करने का क्या मतलब है? भारत के साथ बैठक करने का मतलब बहुत सारी चीजें हैं। एक तो ये युद्ध ज्यादा भड़के नहीं इस जगह से, दूसरा हिंद महासागर क्षेत्र को भारत से ज्यादा अच्छा कोई नहीं जानता है, भारतीय नेवी का साथ मिले सऊदी अरब को। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।